गुड इवनिंग एवरीबॉडी, मैं हूँ doctor Shubhra Mishra from gastro liver hospital Kanpur. आज हम लोग बात कर रहे हैं पेट के Tuberculosis के बारे में। उसमें भी हम स्पेसिफिकली बात कर रहे हैं कि जब पेट की जो लाइनिंग है उसका Tuberculosis होता है तो क्या लक्षण आते हैं। पेट की लाइनिंग को पेरिटोनियम बोलते हैं। जब टीबी का कीड़ा वहाँ जाकर बैठ जाता है और वहाँ पे इन्फ्लेमेशन करता है तो उससे दो तीन तरीके से लक्षण आ सकते हैं। सबसे पहले तो पेट में पानी भर सकता है, इसको हम असाइटिस कहते हैं। पुराने ज़माने में इसको असाइटिस प्रीकॉक्स कहते थे क्योंकि सिर्फ पेट में पानी भरता था और बाकी पूरे शरीर में कहीं सूजन नहीं आती थी। तो वो जो मरीज होते थे जिनको सिर्फ पेट में पानी होता था, वो डॉक्टर डॉक्टर लोग पहले से ही सोचते थे कि ये तो टीबी की वजह से ही होगा। लेकिन आज की तारीख में हमें पता है कि ऐसी बहुत सारी बीमारियां हैं जिससे पेट में पानी आता है बिना पैरों में या मुंह पे सूजन आए हुए। तो पेट में पानी आना सिर्फ टीबी का लक्षण नहीं है, और भी बीमारियां होती हैं जो पेट में पानी कर सकती हैं। कौन सी बीमारी? जैसे लिवर खराब होना, हार्ट के वाल्व ठीक से काम नहीं करना, किडनी ठीक से काम नहीं करना, थायराइड ठीक से काम नहीं करना, इन सब से पेट में पानी भर सकता है। तो अगर किसी के पेट में पानी है तो हमें उस पेट के पानी की सुई से जांच करके देखना पड़ता है कि ये पानी क्यों बन रहा है और उसके हिसाब से फिर मरीज का इलाज होता है। उसके बाद अब जैसे किसी को अगर टीबी का इन्फेक्शन है, उसके पेट में पानी आ गया है और ये इलाज नहीं हुआ, ये चीज़ आगे बढ़ती गई, तो समय के साथ जो है हमारा शरीर उस पानी को सुखाने की कोशिश करेगा और इसकी वजह से पेट में कई सारे फाइब्रोसिस की वजह से अडहेशन बढ़ जाते हैं, ऐसे गुच्छे जैसे बनने लगते हैं जिसको लोक्यूलेशन बोलते हैं। और अगर इसको हमने और नज़रअंदाज किया तो धीरे धीरे जो ये पेट में पानी है, पानी तो सूख जाता है, लेकिन ये जो पेट की लाइनिंग होती है पेरिटोनियम, ये आंतों में जाकर चिपक जाती है और इसको ट्यूबरकुलर कुकून बोलते हैं, जिसमें हमारी ये पेट की लाइनिंग जो है आंतों को एक तरीके से एक गुच्छे में बांध के रख लेती है। तो शुरू में तो सिर्फ जो लक्षण होगा वो ये होगा कि पेट भारी लग रहा है, पेट में पानी आ गया है, हो सकता है बुखार हो, भूख ना लग रही हो, लेकिन आगे जा जाके पेट में दर्द हो सकता है, आंतों में रुकावट आ सकती है और उसकी वजह से वजन कम होना और उल्टी भी हो सकता है। तो शुरू में तो सिर्फ पेट में पानी होता है, लेकिन बाद में जाके बाहर से चिपकने की वजह से आंतों में रुकावट आ जाती है। टेस्ट क्या करने हैं जिससे पता चले कि क्या ये पेट की झिल्ली की टीबी है? पेट के पानी का टेस्ट करना है, उसमें देखना है कि किस प्रकार के सेल हैं, उसका कल्चर होता है। एक टीबी का स्पेसिफिक टेस्ट होता है जिसको जीन एक्सपर्ट बोलते हैं, उससे हमें पता चल जाता है कि क्या टीबी का जो इन्फेक्शन है वो पेट के पानी में है या नहीं है।
कई बार साथ में हम अल्ट्रासाउंड या सीटी स्कैन भी करते हैं, उससे हमें ये दिखता है कि पेट में पानी के अलावा और पेट में कोई टीबी का लक्षण जो कीड़ा है और कोई दिक्कत तो नहीं कर रहा, क्या अंदर गिटलियाँ सूजी हुई हैं, क्या अंदर आंतें सूजी हुई हैं, क्या लिवर, तिल्ली या कहीं और भी सूजन आई हुई है। तो अक्सर जो पेट के पानी वाले मरीज होते हैं उनके पेट के पानी के अलावा उनका एक अल्ट्रासाउंड, सीटी स्कैन या छाती का एक्सरे भी हम लोग करते हैं, जिससे ये चीज़ क्लियर होए कि क्या पेशेंट को टीबी है या नहीं। कुछ बीमारियां होती हैं जो काफ़ी टीबी जैसी दिखती हैं, जैसे पेट की ये जो लाइनिंग है इसका जो कैंसर होता है वो भी ऐसे ही प्रेजेंट करता है। और कई बार जिन लोगों को पहले से लिवर का बीमारी हो या हार्ट का बीमारी हो, इनमें थोड़ा मुश्किल हो जाता है ये डिफ्रेंशिएट करना कि पेट का जो पानी है वो लिवर की बीमारी की वजह से है या टीबी की वजह से है। तो इन सिचुएशंस में जो हम पेट से पानी निकालते हैं उसके हम डबल ट्रिपल टेस्ट करते हैं कंफर्म करने के लिए कि टीबी है या नहीं। एक बार टीबी का इन्फेक्शन कंफर्म हो जाए तो हम टीबी का इलाज करते हैं। छः महीने दवाई चलती है और हर दिन वो दवाई खानी होती है। पहले दो महीने को हम इंटेंसिव फेज बोलते हैं और उसके बाद जो बाकी चार महीने हैं वो कंटिन्यूएशन फेज होता है। कंटिन्यूएशन फेज में दवाई पहले से कम हो जाती है। टीबी की दवाई का एक जो मेजर प्रॉब्लम होती है वो ये होती है कि रिस्क होता है कि टीबी की दवाई से लिवर पे थोड़ा सा सूजन आ सकती है, स्पेशली उन लोगों को जिनकी इम्यूनिटी पहले से कम हो, जो पहले से कम वजन के हों, जो पहले से शराब लेते हों या जिनका लिवर पहले से ख़राब है। तो जिन लोगों को टीबी का रोग है उनकी हमेशा लिवर की जांच पहले से करानी चाहिए और टीबी की दवाई लेते वक्त भी लिवर के खून के टेस्ट और लिवर का अल्ट्रासाउंड बीच-बीच में कराते रहना चाहिए, ताकि ये चीज़ पहले ही पकड़ में आ जाए कि क्या दवाई लिवर पे असर कर रही है या नहीं। ये बहुत कॉमन चीज़ नहीं है जो लिवर पे असर होता है, ये सिर्फ पाँच से दस परसेंट लोगों में होता है और इसका सही इलाज भी अवेलेबल है। तो अगर आपको लगता है कि पेट भारी है, पेट में पानी हो रहा है या खाना खाने के बाद बहुत ज़्यादा पेट में दर्द है, कमजोरी हो रही है, वजन कम हो रहा है, तो अवश्य अपना अल्ट्रासाउंड कराएं, पेट का चेकअप कराएं और कंफर्म कराएं कि क्या आपको पेट का Tuberculosis है या नहीं। Thank you. I am doctor Shubhra Mishra from Gastro Liver Hospital, Kanpur.